Hello दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे CEC versus CFB full stats plus info, यानी कि CECC versus Chennai fire boys के फायर बॉयज़ के बीच जो KCC emerging T20LEAGUE का मैच नंबर फाइव खेला जाना है। ये मैच जो है सोलह दिसंबर को रात के साढ़े दस बजे से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू जो रहेगा सुलाबिया क्रिकेट ग्राउंड कुवैत का रहने वाला है। पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो मैं आपको बता दूं कि ये पिच जो है बैटिंग फ्रेंडली आपको विकेट देखने को मिलेगी, अच्छे खासे रन मिल रहे हैं। अभी तक जो चार मैचेस हुए हैं यही चीज़ें देखने को मिली है और यहाँ पे पेसर्स को बहुत सारा हेल्प है और स्पिनर भी गेम में आते हैं, बट आप देखेंगे तो पेसर्स को ज़्यादा हेल्प है। यहाँ पे एवरेज स्कोर 140 से 160 प्लस के बनने चाहिए। जिस प्रकार से अभी तक मुकाबला चला है, जो चार मैचेस मैंने देखे हैं, बनने चाहिए। अच्छी विकेट है, बल्कि टीम में कैसे प्लेयर्स है ये डिपेंड करता है, इसलिए आपको फोकस जो करने हैं वो प्लेयर्स पे करने हैं, क्योंकि देखिए जिस टीम में अच्छे प्लेयर्स है वो अच्छा स्कोर करेगी और जो प्लेयर अच्छे हैं वो आपको अच्छा करते हुए दिख जाएंगे। इसलिए आपको फोकस जो करने हैं प्लेयर स्टेट पे करने हैं। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ सबसे पहले CECC के, तो इनके तरफ से देखिए वेंकटेशन अभिषेक जो कि ऑलराउंडर सेक्शन में गिवन मिलेंगे। वैसे तो प्रॉपर ऑलराउंडर हैं, बट क्या है कि उतने भी मतलब कि कारगर नहीं है, क्योंकि आप देखेंगे तो इनके करियर में ज़्यादा आपको हाफ सेंचुरी मिलेगी नहीं और ना ही गेंदबाजी से उतना कुछ खास है। ऑलराउंडर सेक्शन में है, ऑलराउंडर प्लेयर ज़रूर है, बट उतना कुछ खास अभी तक किए नहीं है। पचास मैचेस में तेरह का एवरेज है मात्र और चार सौ सोलह रन है। वहीं पर सैंतीस मैचेस में बॉलिंग है और पूरी गेंदबाजी मिलती नहीं है इनसे, एक दो ओवर की गेंदबाजी मिलती है, प्लस अट्ठाईस विकेट है। ट्राइबल रहेंगे, ओपनिंग आते हैं तो ध्यान रखिएगा। रुजली मोहम्मद है जो कि राइट हैंड बल्लेबाजी करके देंगे, बहुत ही शानदार प्लेयर्स है। पहले बल्लेबाजी आई इन इस टीम की तो आप इनको सीबीसी कर सकते हैं। लास्ट के तीन से चार मैचेस आप हर एक प्लेयर्स के रीड कर सकते हैं। ये लास्ट के तीन से चार टी ट्वेंटी के मैचेस है डोमेस्टिक लेवल पे। उनहत्तर मैचेस में सत्रह सौ बिरासी रन है, अट्ठाईस का एवरेज है, तीन सेंचुरी और दस हाफ सेंचुरी है, प्लस थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी कर लेते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके अलावा अहिलाम रत्नाम है जो कि वन डाउन एक्सेप्टेड है, आपके लिए एक सीबीसी के बहुत अच्छे ऑप्शन है, जो कि प्रॉपर ऑलराउंडर प्लेयर्स है। नब्बे मैचेस में बीस के एवरेज से ग्यारह सौ इक्यावन रन है, चार हाफ सेंचुरी है अपने करियर में, प्लस आपको सतहत्तर मैचेस में बॉलिंग भी दी है और इकसठ विकेट भी निकाले हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके अलावा नंबर चार पे एक्सेप्टेड है विराज वीरासेकरा जो कि नंबर चार पे आएंगे। लास्ट के तीन मैचेस में फॉर्म भी अच्छा है, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से। एक सौ पाँच मैचेस में एक सौ इक्कीस सौ नवासी रन है, प्लस तेईस का एवरेज है, ग्यारह हाफ सेंचुरी है, चौरासी विकेट भी इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म अच्छा है, आप इनको सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। मधुसा मलसन एड्रोगे है जो कि आपके लिए गेम चेंजर साबित होंगे अगर खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा इस प्लेयर्स का, आपको कुछ जो है बल्लेबाजी भी दे देंगे, प्लस गेंदबाजी अच्छे करते हुए नजर आए हैं। अच्छे क्या एक सौ एक मैचेस खेले हैं, जिनमें कि एक सौ एक मैचेस में बॉलिंग किए हैं और पूरे पूरे मैचेस में बॉलिंग किए हैं और पूरे पूरे ओवर लगभग किए हैं और एक सौ नौ विकेट भी निकाले हैं। वैसे ये नंबर चार पाँच पे लास्ट के कुछ मैचेस में बल्लेबाजी किए हैं, बट मैं आपको बता दूं इनका बल्लेबाजी क्रम जो है नंबर सात आठ पे रह सकता है। नंबर सात आठ पे इनका बल्लेबाजी क्रम रहेगा और खिलाड़ी आपको पूरी बॉलिंग देंगे। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, आप देखेंगे तो इनका सिलेक्शन बहुत ही कम मिलेगा ऑलराउंडर सेक्शन में। दुलाज प्रसन्नता है जो कि ठीक ठाक गेंदबाजी तो नहीं किए हैं लास्ट के कुछ मैचेस में, बट बल्लेबाजी थोड़ी बहुत कर लेते हैं, ओपनिंग भी कभी कभी आ जाते हैं, बट I think कि यहाँ पे ओपनिंग करते हुए नज़र नहीं आने चाहिए। सिलेक्शन हाई है, अड़तालीस मैचेस में देखेंगे उन्नीस का एवरेज है, प्लस पच्चीस विकेट भी है। इंडिका संजीवा एरेंडा है जो कि आपको गेंदबाजी सेक्शन से मिलेंगे, बट ये खिलाड़ी आपको बल्लेबाजी भी थोड़ी बहुत करके दे सकते हैं। गेंदबाजी तो खैर किए ही हैं, ठीक ठाक गेंदबाजी कर लेते हैं, लास्ट के कुछ मैचेस में विकेट भले ही ना मिले हो, बट ठीक ठाक गेंदबाजी कर लेते हैं। डिपाल मेलबे है, खेलते हैं तो पार्ट टाइम गेंदबाजी कर लेते हैं, बस थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी करना जानते हैं, उतने कुछ खास रिकॉर्ड लगे नहीं। अर्जुन आमर तुंगे है, लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी करते हैं, लोअर ऑर्डर में आके बल्लेबाजी दे सकते हैं, और उतना कुछ खास रिकॉर्ड मुझे लगे नहीं। नीलेश पटेल है, लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं, उतना कुछ खास रिकॉर्ड मुझे लगे नहीं। इनके अलावा रबीन मोहम्मद है, उतना कुछ खास रिकॉर्ड इनका भी मुझे नहीं लगा, लोअर ऑर्डर में ही बल्लेबाजी करते हैं। मोहम्मद रिफकान है, तेईस मैचेस में देखेंगे तो निन्यानवे ही रन है और तीन विकेट है, उतना कुछ खास रिकॉर्ड इनका भी नहीं लगा। या मानी जुनेद मोहम्मद है, खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा इस प्लेयर्स का, इनका रिकॉर्ड मुझे थोड़ा सा गेंदबाजी और बल्लेबाजी से भी ठीक ठाक लगा है। बत्तीस मैचेस में से बाईस का एवरेज है, एक हाफ सेंचुरी है, प्लस पच्चीस मैचेस में बॉलिंग करके तेईस विकेट भी निकाले, ऑफ स्पिन गेंदबाजी करते खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा। हसन कनंग में जो ऑफ स्पिनर है ये भी ये भी खेलते हैं तो इनका भी ध्यान रखिएगा। अट्ठारह मैच से सोलह मैचेस में बॉलिंग करके चौदह विकेट निकाले, रिसेंट फॉर्म जो है गेंदबाजी से अच्छे हैं, एक एक विकेट निकाले, एक मैच में तो चार विकेट भी निकाले थे, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेते हैं। ईमानंजू लेग स्पिनर है, चार ओवर की गेंदबाजी आपको लगभग देनी चाहिए, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। संजीवा परेरा है, उनसठ मैच में इक्यावन मैचेस में बॉलिंग की है, ये भी खिलाड़ी अच्छे हैं, चौंतीस विकेट ये भी निकाले हैं, ध्यान रखिएगा इस प्लेयर्स का भी। रिसेंट फॉर्म में भले ही गेंदबाजी से विकेट ना मिला हो बट खिलाड़ी ठीक ठाक है। रमेश मंगला सेनावर्तने हैं जो कि इकतीस मैचेस में उनचालीस रन है, प्लस बाईस विकेट है, एवरेज से प्लेयर्स है, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। मोहम्मद हमीद शरीफ है, चौंतीस मैचेस में जो है अट्ठाईस विकेट है, गेंदबाजी के ओवर इनके लास्ट के मैचेस में कटे हैं, लेफ्ट आर्म पेस बॉलिंग करके देंगे। आहरान अमीर है, छः मैचेस में पाँच ओवर की गेंदबाजी दो विकेट है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। सुरेन सुरेश दिलान फर्नांडो है, इनके भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, सत्रह मैचेस में देखेंगे तो सात ओवर की गेंदबाजी दो विकेट है। समीर चमिंडा डी सिल्वा इकतीस मैचेस में सोलह ओवर की गेंदबाजी पाँच विकेट। मोहम्मद शाहिद ताहिर जो है उनतीस मैचेस में तिरपन रन है, हाई स्कोर अठारह का है। अब मोहम्मद शाहिद का जो है यहाँ पे चार मैचेस में सात ओवर की गेंदबाजी, इकोनॉमी खराब है, तो इन प्लेयर पे ध्यान नहीं देना है। इस टीम से अगर हम बात कर ले इनके इंपॉर्टेंट जो प्लेयर रहने वाले हैं, अगर इस प्लेयर्स को आप ले ले तो एक एवरेज ही प्लेयर्स है और ऑलराउंडर प्लेयर है, तो कुछ ना कुछ पॉइंट जरूर देके जा सकते हैं। बाकी रुजली मोहम्मद इनके तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। अहिलाम रत्नम बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। विराज वीरसेकरा आपके टीम में होने चाहिए। ये दोनों प्लेयर जो है सीबीसी के मटेरियल भी हैं, अहिलाम रत्नम और विराज वीरसेकरा, ये दोनों प्लेयर्स आपको सीबीसी कर लेना है। रुजली मोहम्मद पहले के बल्लेबाजी आए तो इनको भी सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। ये प्लेयर आपके गेम चेंजर रहेंगे, तीन चार परसेंट ही सिलेक्शन है इनका, ध्यान रखिएगा, इनको लोग ध्यान नहीं दे रहे। दुलाज प्रसन्नता भी देखिए ठीक ठाक प्लेयर्स है, आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इंडिका संजीवा एंडा है जो कि आपको गेंदबाजी में मिलेंगे, एवरेज ही प्लेयर्स है। बाकी यहाँ से और उतने कुछ जो है एवरेज ही प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे। यावानी जुनेद खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा। बाकी अब बात कर ले इनका अगेंस्ट जो खेलेगी चेन्नई फायर बॉयज़ की टीम, ये टीम बहुत ही स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है और इस टीम से अरुण गीता जोन आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। इस टीम में जो है बहुत सारे ओपनर्स है, ध्यान रखिएगा, सारे तो खेलेंगे नहीं, इतना तो कंफर्म है। एक टीम में लगभग पच्चीस से इकतीस प्लेयर्स है तो सारे के खेलने का पॉसिबिलिटी नहीं है। कुछ प्लेयर्स मिस होंगे, हो सकता है कि यहाँ पे तीन चार ओपनर हो सकता है दो ही ओपनर खेले, तो इस केस में आप बिल्कुल कंफर्म हो जाइए कि यही दोनों ओपनिंग कर सकते हैं। वैसे अरुण गीता जोन खेलते हैं तो आपको ओपनिंग प्लस दो चार ओवर की गेंदबाजी दे देंगे। तिरपन मैचेस में एक हज़ार बीस रन है, छः छः हाफ सेंचुरी है, चौबीस के एवरेज से, प्लस छियालीस विकेट है। खिलाड़ी अच्छे हैं, सीबीसी के मटेरियल रहने वाले हैं। सतीश शेखर जो कि बल्लेबाजी सेक्शन से है, छप्पन मैचेस में जो है ग्यारह सौ तिरपन रन है, अट्ठाईस के एवरेज से, सात हाफ सेंचुरी है और थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी कर लेते हैं, बट अभी लास्ट के कुछ मैचेस से गेंदबाजी नहीं किए हैं, बहुत ही कम गेंदबाजी करते हैं, रेयर ही। कार्तिकेयन जनक जनकी राम है, जनकी रमन है, जो कोई आपको बैटिंग सेक्शन से मिलेंगे और ये खिलाड़ी आपके लिए बहुत बड़े गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। सात मैचेस खेले हैं, ज़्यादा मैचेस का एक्सपीरियंस नहीं है, दो सौ छियानवे रन है, एक सेंचुरी और एक हाफ सेंचुरी है, बयालीस का एवरेज मेंटेनेंस किए हैं, प्लस चौदह ओवर की गेंदबाजी है, दो विकेट है। मैं आपको बता दूं बैटिंग सेक्शन में गेम चेंजर रहेंगे, सिलेक्शन बहुत ही कम है, आपको वन डाउन आते हुए या ओपनिंग भी आते हुए दिख सकते हैं किसी के ऑप्शन में, अगर बाई चांस सतीश शेखर नहीं खेलते हैं। इनके अलावा आपको मिलेंगे उदय कुमार पशुपति जो कि बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे। वैसे तो 113 में से मात्र चौंतीस मैचेस में बॉलिंग किए हैं, बट इनके पास एक्सपीरियंस बहुत है। इनके अलावा इनका जो रिकॉर्ड है छब्बीस का एवरेज है, दो सेंचुरी है, हाफ सेंचुरी नौ है। मैं आपको बता दूं ये बॉलिंग बहुत कम की है, बट लास्ट के चार मैचेस आप देखेंगे तो सारे मैचेस में बॉलिंग करते हुए नजर आए हैं और सात विकेट निकाले हैं चार मैचेस में। एक सीबीसी के बेहतरीन ऑप्शन बन जाते हैं, लोग इनको तो लेंगे बट सीबीसी शायद ना करें, तो ध्यान रखिएगा जीएलएसएल दोनों में। असिकुर बेग हैं जो कि इक्यासी मैचेस में खेले हैं, पंद्रह सौ साठ रन है, नंबर चार पाँच पे बल्लेबाजी करते हैं, चौबीस का एवरेज है, एक सेंचुरी और छः हाफ सेंचुरी है। थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी की है, बट यहाँ पे गेंदबाजी I think कि उतनी नहीं है, गेंदबाजी कभी कभार कर लेते हैं। तो ये खिलाड़ी भी अच्छे हैं, एवरेज अच्छा है, ये खिलाड़ी भी खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा। रवि मगेश जो कि allrounder section sorry wicket keeping section में मिलेंगे और ये खिलाड़ी से बेटर ऑप्शन मुझे विकेट कीपिंग में दिख नहीं रहा, तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, आपको ये खिलाड़ी तो रखने हैं। खिलाड़ी भी वैसे ठीक ठाक प्रदर्शन किए हैं, टॉप फोर फाइव में बल्लेबाजी करते हैं और ठीक ठाक बल्लेबाजी की है। इब्राहिम मोहम्मद है, चौंतीस मैचेस में तीन सौ अट्ठाईस रन है, इक्यावन जो है इनका हाईएस्ट है और एवरेज अट्ठारह का, एक ही हाफ सेंचुरी है। थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी की है, बट गेंदबाजी आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे, आप एज ए बैट्समैन लेके चलेंगे, मिडिल ऑर्डर लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं। जयप्रकाश प्रसाद, ये खिलाड़ी आपके लिए गेम चेंजर रहेंगे। क्यों गेम चेंजर रहेंगे? क्योंकि देखिए ये प्लेयर्स एक ही मैच खेले हैं, नंबर पाँच पे बल्लेबाजी करने आ गए थे, ग्यारह रन बनाए थे मात्र छः गेंदों में, प्लस चार ओवर की गेंदबाजी थी और तैंतीस रन दो विकेट खेलते हैं, तो ध्यान रखिएगा लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट बॉलिंग करके देंगे। पेंटोस बराटे जॉनसन, मुझे उतने कुछ खास रिकॉर्ड लगे नहीं, लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं, वैसे नॉट आउट ज़्यादातर जाते हैं, थोड़ा खेल लेते हैं, हार्ड हिटिंग भी कर लेते हैं। वैसे छब्बीस का एवरेज है, एक हाफ सेंचुरी है, उनचास मैच में मात्र चार सौ अंठानवे रन है। श्रीकांत सेलथ्रोय है, चौबीस मैच में तीन सौ सात रन है, एक हाफ सेंचुरी, तेईस का एवरेज, लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी। शिवशंकर रेंगाराज है, ये भी एक मैच खेले हैं, छः रन बनाए, नंबर छः पे आके एक रन बनाए थे, प्लस दो विकेट और चार ओवर की गेंदबाजी किए थे, रन बहुत पड़े थे। रंजीत मोहन इंपॉर्टेंट रहेंगे, राइट आर्म पेस बॉलिंग करके देंगे, खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। इक्यासी मैचेस में पाँच सौ इकतीस रन है और इकहत्तर विकेट पे इंपॉर्टेंट रहने वाले खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नितिन जोसेफ है, पैंतीस मैचेस में तैंतीस मैचेस में बॉलिंग किए हैं, बाईस विकेट है, थोड़ी बहुत जरूरत पड़ने पर बल्लेबाजी कर लेते हैं, बहुत लो, लोअर ऑर्डर में। थंगाराज गणेशन है, अंठावन मैचेस में और जो है तिहत्तर विकेट निकाले हैं, खिलाड़ी अच्छे हैं, चार ओवर की गेंदबाजी पूरे करते हुए नजर आए हैं, लास्ट के मैचेस में इंपॉर्टेंट रहेंगे। मोहम्मद शबीक खेलते हैं तो इस प्लेयर्स का भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये प्लेयर्स भी आठ मैचेस में बिरानवे रन बनाए भी हैं, बल्लेबाजी बहुत लोअर करते हैं तो अब उन पर ध्यान नहीं देना है, और सात विकेट निकाले हैं बट ज़्यादा ध्यान नहीं देना है इस पर, ठीक ठाक रिकॉर्ड है बट जो जिस लेवल से खेले हैं वो उतना खास नहीं रहा है। सतीश चंद्रा ने चालीस मैचेस में जो है इक्यासी ओवर की गेंदबाजी, तेईस विकेट, मुझे उतने कुछ खास नहीं लगते हैं, विकेट ओवर ज़्यादातर इनके कर जाते हैं। मुथु कृपा स्वामी है, आठ मैचेस में तेईस ओवर की गेंदबाजी है, छः विकेट है, एवरेज ही प्लेयर्स है। लास्ट के कुछ मैचेस में देखेंगे पाँच विकेट निकाले हैं तीन मैचेस में। कुमार सिंगला मुथे हैं, सोलह मैचेस में जो है बत्तीस ओवर की गेंदबाजी, चौदह विकेट है, उतना कुछ खास लगे नहीं। जेरी ओमान है, पंद्रह मैचेस में जो है सैंतीस ओवर की गेंदबाजी, बारह विकेट, उतना कुछ खास रिकॉर्ड लगा नहीं। जाफर शाहजहां है, सैंतालीस मैचेस में देखेंगे तिहत्तर रन है, छः विकेट है, एवरेज ही प्लेयर्स है। मेट सिराजुद्दीन थोड़ा सा डाउट रहेगा इनके स्टेट्स पे, बट खिलाड़ी का रिकॉर्ड अच्छा है, ट्राई खेलते हैं तो ट्राई कर सकते हैं, थोड़ा सा डाउट रहेगा। संजीवा संडरुआन सात मैचेस में जो है सत्रह रन है, प्लस दो विकेट है, उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। हेल्टन अंटो दो मैचेस में आठ रन। सूरज नायक और मोहम्मद हिलमी का मेरे पास रिकॉर्ड नहीं है। मैं आपको बता दूं सूरज नायक I think ये तो गेंदबाजी करते हैं, I think ये गेंदबाजी करते हैं और खेलते हैं तो कुछ ओवर की गेंदबाजी भी दे सकते हैं, ध्यान रखिएगा इस प्लेयर्स का, खेलते हैं तो। बैटिंग सेक्शन में उपलब्ध नहीं है। मोहम्मद हिलमी का मेरे पास रिकॉर्ड नहीं है। तो ये सारे इनके आ, इनके टीम से आप देखेंगे तो आपके लिए इंपॉर्टेंट जो प्लेयर्स रहने वाले हैं, अरुण गीता जोन तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा सतीश शेखर देखिए बल्लेबाजी सेक्शन से है, खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा, ठीक ठाक खेले हैं, लास्ट के कुछ मैचेस में फ्लॉप भी जरूर गए हैं। कार्तिकेयन आपके लिए गेम चेंजर रहेंगे, देखिए इनका सिलेक्शन है नहीं, ऑलराउंडर प्रदर्शन करके जा सकते हैं, गेंदबाजी उतना ना करें पर बल्लेबाजी से इनका फॉर्म ठीक ठाक रहा है। उदया कुमार बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है जिनको आप सीबीसी कर सकते हैं, बल्ले गेंदबाजी कम करते हैं बट रिसेंट टाइम में पूरे पूरे ओवर किए हैं, एक सौ तेरह में से चौंतीस मैचेस में ही किए हैं। आशिकुर बेग देखिए एवरेज ही प्लेयर्स है, ध्यान रखिएगा। इनके अलावा इधर से आपको मैं बता दूं कि ये सारे मिडिल ऑर्डर में जितने भी खेलने वाले प्लेयर्स हैं इनके ना फ्लॉप जा सकते हैं। इनके अलावा जयप्रकाश एक प्लेयर्स है जिनको आप ट्राई कर सकते हैं, left left arm pace bowling करके भी देंगे, तो नंबर पाँच छः पे बल्लेबाजी। रंजीत मोहन इंपॉर्टेंट रहेंगे मेरे हिसाब से, और इनके अलावा थंगा राज गणेशन ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो इनमें से ही आपको सेलेक्ट करना है। बाकी फुल स्टेट्स मैं आपको यहाँ पर दिखा ही चुका हूँ। अब चलेंगे हम अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पे करेंगे।
देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन से आर मैगेस को मैं और, ले चुका हूँ यहाँ से, और मुझे दूसरा कोई ऑप्शन दिख नहीं रहा, और मैं यहाँ पे ज़्यादा बात भी नहीं करूँगा क्योंकि मैं ऑलराउंड ऑलरेडी मैं आपको वीडियो में डिटेल्स में बिल्कुल बता चुका हूँ। यहाँ पे बस जो मैंने टीम सेलेक्ट की है वही मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये जो मेरी टीम है मैं आपको बता दूँ, हो सकता है कि इनमें आधे प्लेयर्स भी ना खेले, क्योंकि देखिए कोई कुछ कंफर्म नहीं है, जो मुझे लग रहा है मैं उस प्रकार से टीम बनाया हूँ। देखिए मैं आपको बता देता हूँ जो आपके लिए गेम चेंजर रहेंगे उनके बारे में बता रहा हूँ, इनके अलावा जिनको मैं छोड़ रहा हूँ रिस्क लेके मैं उनके बारे में बता रहा हूँ। देखिए मेरे टीम में तो यू कुमार पॉसिबिलिटी जो कि ओपनिंग सॉरी वन डाउन या टू डाउन एक्सेप्टेड है, या फिर ओपनिंग भी कर सकते हैं। प्लस रिसेंट टाइम में सारे मैचेस में बॉलिंग किए हैं, वैसे ज़्यादा गेंदबाजी नहीं करते बट रिसेंट टाइम में सारे मैचेस में बॉलिंग किए हैं, इस कारण से मैं इनको लेके जा रहा हूँ। इनके अलावा आर मोहम्मद बहुत ही अच्छे ओपनिंग बल्लेबाज है, मैं इनको ले रहा हूँ। बट आप, आपको मैं बता दूँ एस शेखर बहुत ही अच्छे बल्लेबाज है, इनका भी एवरेज अच्छा है, ये भी अच्छा खेलते हैं, आप इनको ले सकते हैं। मैं अभी के लिए नहीं लिया हूँ। इनके अलावा मैं आपको बता दूँ तीन परसेंट सिलेक्शन बहुत ही आपके लिए गेम चेंजर साबित होता है। रिसेंट फॉर्म अच्छा है, ज़्यादा मैच का एक्सपीरियंस नहीं है बट थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी कर लेते हैं। तो ये प्लेयर्स और ये प्लेयर्स इनको रिस्क पे ले रहा हूँ और इनको मैं छोड़ रहा हूँ। तो ये जो है मैं अभी के लिए इन दोनों को लिया हूँ, तो आप इन दोनों को में से जिसको लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकते हैं। बाकी नीचे जितने भी प्लेयर्स हैं मुझे उतने कुछ खास लगे नहीं, इसलिए मैं उनके बारे में चर्चा नहीं कर रहा हूँ। दुलाज परसन था, जितना सिलेक्शन जितना कैप्टेंसी के लोग दे रहे हैं मुझे उस प्रकार के प्लेयर्स नहीं लगते। हाँ ऑलराउंडर ज़रूर है, दोनों काम कर लेते हैं, बट उतने भी ज़बरदस्त ऑलराउंडर नहीं है जिनको हम सी बी सी करें, उतने भी नहीं है। एक ही था जो जिनको आप सी बी सी कर सकते हैं, Ranjit Mohan as a bowler आप लेके चलेंगे, बल्लेबाजी रेयर ही करते हैं। इनके अलावा भी अभिषेक, ये भी सेम भी अभिषेक इनके जैसे ही प्लेयर्स हैं। भी अभिषेक भी आपको थोड़ी बहुत बल्लेबाजी बट ये ओपनिंग करते हैं, ये एडवांटेज है, और एक आधी ओवर गेंदबाजी दे सकते हैं। विराज वीरसेकरा ये खिलाड़ी बिल्कुल सीबीसी के मटेरियल है, ए रत्नम बिल्कुल सीबीसी के जो है मटेरियल है। अब ऑलराउंडर सेक्शन में और एक आधी प्लेयर्स है जिनको आप ट्राई कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं एक परसेंट भी इस प्लेयर्स का सिलेक्टर नहीं है, सिलेक्शन नहीं है। इस प्लेयर्स का ध्यान रखिएगा, खास करके मैं इस प्लेयर्स के बारे में आपको बता रहा हूँ। एम मलसन, ये नाम याद रखिएगा, खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा इस प्लेयर्स का, मैं अभी के लिए नहीं ले रहा हूँ। बाकी यहाँ पे और भी कुछ प्लेयर्स हैं जिनका आप रिकॉर्ड देख लीजिएगा। बाकी मुझे जो लग रहा है कि जो गेम चेंजर रहेगा ये प्लेयर्स रहने वाला, मैं अभी के लिए सेफ टीम बनाया हूँ। यहाँ से टी गणेशन इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, इमाल अंजू उतने भी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहे तो छोड़ सकते हैं। आई संजीवा एरंडा बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर लेते हैं, खिलाड़ी ठीक है, ट्राइबल रहेंगे। इनके अलावा यहाँ से जो आपके लिए गेम चेंजर रहने वाले हैं, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे एक प्लेयर्स थे I think H कनागमेज, ये खिलाड़ी ठीक ठाक पिक है, इनको आप ट्राई कर सकते हैं। इनके अलावा एस परेरा I think कि ये एक गेम चेंजर शायद थे, आप स्टेट ज़रूर देख लेंगे, मैं उतना कंफर्म नहीं हूँ बट मुझे लग रहा है कि ये भी एक गेम चेंजर में थे।
तो इन सारे प्लेयर्स जो है इन पे ध्यान रखिएगा। बाकी अभी के लिए मैं थोड़ा सा सेव जो हो रहा है वही गया हूँ हिमालयन जो, आप चाहे तो यहाँ पे आई संजीवा कर सकते हैं। अभी के लिए जो है मेरी डेमो टीम कुछ इस प्रकार से बनी है। अब बात कर ले अपनी सीबीसी की, तो मेरी कैप्टनसी इस मैच में जो जाने वाली है वो जाने वाली है विराज बीरासेकरा के साथ और वाइस कैप्टनसी यू कुमार पशुपति के साथ जा रही है। तो मेरी कैप्टनसी ये गई है, बट मैं आपको बता दूं आपके पास ऑप्शन क्या क्या है। ए गीता जोन बहुत अच्छे ऑप्शन है, इनके अलावा ए रत्नाम बहुत अच्छे ऑप्शन है। पहले बल्लेबाजी आए तो आर मोहम्मद, इनको आप सीबीसी कर सकते हैं। तो ये एक दो तीन चार, ये चार तो बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है जिनको आप सीबीसी कर सकते हैं। ये चार ऑप्शन बहुत ही बेस्ट है। इनके अलावा भी अभिषेक है, इनको भी कर सकते हैं, और इनका वाला रुजली मोहम्मद। ये कुछ ऑप्शन है, बट मैं आपको गेम चेंजर जो दो नाम बताया हूँ जो कि बड़ा नाम है उन पे ज़रूर ध्यान रखिएगा। दो नाम कौन कौन से थे मैं आपको फिर से बताता हूँ। दो नाम में मेरे पास आ रहे हैं, एक तो एम मलक है इनरोगे, और यहाँ से एक प्लेयर्स आ रहे हैं बैटिंग सेक्शन से के जनकराम। ये दो प्लेयर्स पे बिल्कुल ध्यान रखिएगा। अभी के लिए जो है मेरी टीम ये है। उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ और कुछ हेल्प हुई है। सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.